मैं विकास, आज हम क्लास 11th का Maths करेंगे बच्चों, और Maths में हमारा चैप्टर चल रहा है Sets, तो उसी का आज हम एक नए लुख करने जा रहे हैं, तो आज बच्चों जो कंसेप्ट करेंगे, ध्यान से उसको समझेंगे आप, उसके आधार पे हम questions भी करेंगे, तो थोड़ा तो आप ध्यान से देखेगा ध्यान पूर्वक देखेगा उसके बाद आप इसके उपर questions करेंगे तो चले स्मार्ट बोर्ड पे चलते हैं और start करते हैं तो बच्चों जो नया concept आपके सामने आने वाला है उसको हम बोलेंगे समुच्य का पूरक समुच्य का पूरक पूरक बच्चों आपको पता होगा क्या होता है पूरक पूरक मतलब compliment compliment of a set तो किसी भी set का compliment अब compliment क्या हुआ compliment या पूरक क्या होता है किसी को दोनों ही word समझ में नहीं आए तो उसके लिए और एक आसान सी चीज बता देता हूं कि compliment मतलब होता है जो चीज दी होती है उसका उल्टा उससे उसके अलावा दूसरी चीज यह मतलब हो ठीक है बच्चो जैसे हम इसको एक definition से समझते हैं ठीक है इसकी definition क्या कहती है कि मान लिजिए कोई set a है समुच्चे a है हमारे पास ठीक है समुच्चे a है तो इसका मतलब क्या हुआ कि समुच्चे a समुच्चे a के पूरक को पूरक को किस से दर्शाएंगे हम जैसे कोई भी set है अगर आप से मैं बोलूं कि समुच्चे a है इसका पूरक निकालना है तो आप कैसे बोलेंगे अब बोलेंगे कि ए कॉम्प्लिमेंट निकालना है ए पूरक निकालते हैं तो ए के उपर जो यह डैस आता है इससे इसको दर्शाएं पूरक को ठीक है सिर्फ दर्शित करते हैं अब बचो इसमें एक बहुत ही इंपर्टेंट सी जाती है जो आप पहले सीख चुके हैं उसी के बारे में इंपर्टेंट पॉइंट हम यहां पर पढ़ेंगे तो उम्मीद है जो पहले अभी तक आपने पढ़ा है तो वो सारा आपने कवर किया है और आपने सारी वीडियो देखी हैं तो इसी तरह बच्चो हम उसी कॉंसेप्ट का पीछे वाले कॉंसेप्ट का इस्तेमाल करते हुए इसका आगे बढ़ाते हैं तो इसमें बोला गया है सारवात्रिक समुच्च अब यह आपको पता होगा पता होना चाहिए क्योंकि हम यह चीज भी पढ़ चुके हैं सारवात्रिक समुच्च क्या होता है सारवात्रिक समुच्च में बता भी देता हूं इसको यूनिवर्सल सेट बोलते हैं क्या बोलते हैं यूनिवर्सल यूनिवर्सल सेट बोलते हैं मतलब जिसमें सारी चीज़ें आती है यह हो गया यूनिवर्सल सेट सारवात्रिक समुच्च अब सारवात्रिक समुच्य में से, अगर हम किसी समुच्य को माइनस कर देते हैं, किसी भी समुच्य को हम इस में से, यूनिवर्सल सET में से, किसी भी सेट को माइनस करेंगे, तो जिस set को हम minus करने जा रहे हैं जिस set को इसमें से minus करेंगे उसका पूरक set आएगा उसका complement set आएगा या फिर पूरक समूच्छे आएगा अब इसको अगर हम example से समझें, एक उधारन की मदद से हम इसको समझने कोशिश करते हैं, तो देखिए, माल लेते हैं, एक universal set है, ठीक है, सारवात्रिक समुच्चे है, ये है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ठीक है, और एक set है, A, समुच्चे A, ये है, दो, चार, छे, आठ, दस, यानि, सम प्राकरत संखें, ठीक है, अब हमें अगर निकालना है, मैं बोलूं, कि हमें, ये normal set A है, ठीक है, लेकिन हमें A compliment निकालना है, मतलब जो A दिया है, उसका फूरक निकालना है, तो कैसे निकालेंगे, क्या बताया थ यू में से A minus कर देंगे हम, ठीक है, यू में से A minus कर देंगे हम, तो हमारे पास A dash आजाएगा, A compliment आजाएगा, यही चीज़ अभी आपको समझाई थी, तो U में से A अगर minus करेंगे, तो क्या क्या आएगा, देखिए, जो U के elements अब वो लिख देंगे, बस A के elements वहाँ से हट आके, तो एक लिख देंगे, दो इसमें आ गया है, इसलिए हम दो को हटा देंगे, प्लीन लिखेंगे, पांच लिखेंगे, साथ, नू, तो A का जो पूरक है, उसमें यह अव्यव आ जाएंगे, इस तरह से इनको करेंगे बच्चों, अब देखिए, कि इसके आधार पे ए समझ में आये, कितने बच्चे समझ पाये हैं, उस एक्जामपल को आप करने की कोशिश कीजिए, ये एक्जामपल है आपके सामने, इसमें बोला गया है, मान लीजिए, यू, देखिए, यू यहाँ पे आपको दिया है, एक, दो, तीन, चार, पांच है, ये उसके पूरक निकालना है, बी का भी पूरक निकालना है, एका पूरक और बी के पूरक जो आए हैं, उसका आपको इंटरसेक्शन निकालना है, और ए और बी का यूनियन आपको निकालना है, ठीक है बच्चो, फिर उसके बाद प्रूव भी करना, सिद्ध करना है, आपको ए यू आप निकाल पाते हैं निकालने कोशिश कीजिए उसके बाद हम इसको साथ में सॉल्व करेंगे तो थोड़ा सा आप टाइम लीजिए और इसको सॉल्व कीजिए देखते हैं कितने बच्चे इस को समझ पाएं हैं काफी सारी चीजें इसमें यूज हो रहे हैं बहुती अच्छा क्वेशन होने वाले हैं तो बच्चो आपने काफी लोगों ने कर लिया होगा ये क्वेश्चन कुछ हद तक तो करी लिये होंगे इसके पार्ट अब देखिए यहां पर सबसे पहले हम से पू माइनस कर देते हैं तो एक कॉंप्लिमेंट आ जाएगा इसी तरह से हम कर रहे थे तो इसको माइनस करके लिए अब देखिए यूनिवर्चल सेट हमें दिया है ए भी दिया है तो क्या लिख सकते हैं हम एक दो हटा देंगे और तीन हटा देंगे इसमें से तो चार पांच औ और 6 आ जाएगा एक कॉंप्लिमेंट में एक पूरक में इसी तरह बी का पूरक निकालिए बी का पूरक क्या आएगा यू माइनस बी तो इसमें बी में है तीन चार पांच तो यह हटा देंगे यूनिवर्चल सेट में से क्या बच जागा एक दो और 6 यह बच जाएगा तो डिएए तरहां निकालना है कि the अगलना है कि एक कॉंप्लिमेन्ट का और बी कॉंप्लिमेंट का इंटर सेक्षेप्षन अब इंटर सेक्षन निकालना बच्चों आपने बहुत सारे कुर्सनिके जाए है इस टो मीद है कि आप को याद हो सोगी कैसे निकालते हम intersection उसको याद करने कोजिश कीजिए intersection निकालते time हम क्या करेंगे इन दोनों में से जो common होंगे जैसे एक और चे common है यही लिखेंगे हम intersection में एक और 6 अब को याद आगया होगा आप देखिए तीन चीज तो हमने यहां पे कर दी हैं अब है ए यूनियन बी यूनियन निकालना भी आपने सीखा है बहुत सारे question किये हैं इसके base पे तो यूनियन भी आप आसानी से निकाल लेंगे ए और बी में जितने यहां तक तो हो गया अब हमें प्रूव करना है सिद्ध करना है क्या करना है यह दोनों चीजें सिद्ध करनी है तो हम प्रूव करने के लिए क्या करेंगे left hand side और right hand side ले सकते हैं left hand side लेते हैं पहले मतलब बाया पक्स हम लेते हैं तो उसमें क्या बोला है a union b का intersection आपको बताना है a union b तो पता है हमें इसका intersection ही तो करना है a union b जब पता है तो इसका intersection कैसे कर सकते है यूनिवर्सल सेट में से इसको माइनस कर देंगे किसको A union B को तो क्या आएगा यूनिवर्सल सेट में से अगर इसको माइनस कर देंगे तो ये elements यूनिवर्सल सेट में से हम हटा देंगे क्या क्या हटा देंगे 2, 3, 4, 5 तो बच जाएगा 1 और 6 है अब right hand side देखते हैं right hand side में क्या बोला है कि a compliment और उसका intersection है b compliment के साथ तो हम इसको कैसे निकाले लिए लिए हमें a compliment यह हो गया और b compliment यह हो गया इसका intersection हम पहले निकाल चुके हैं कितना है एक और जह nên तो आप देख सकते हैं कि left hand side बायापक्स बराबर है दायापक्स के तो यही तो सिद्ध करना था हमें कि यह दोनों बराबर हैं सिद्ध कर दिया हमने बस तो इस तरह से आप यह questions कर सकते हैं अब देखिए कि एक चीज और हम सीखने वाले हाँ यहाँ पे और वो है D Morgan का नियम D Morgan का नियम ठीक है D Morgan's rule इसको हम बोलते हैं क्या बोलते हैं D Morgan rule यहाँ पे इसको बोलेंगे देखिए D Morgan गणित तक गया है ठीक है उसके नाम पर रखा गया है अब देखिए दो समुच्यों के सम्मिलन का पूरक उनके पूरक समुच्चों का सर्वनिस्ट होता है तथा दोनों समुच्चे के सर्वनिस्ट का पूरक उनके पूरक समुच्चे का सम्मिलन होता है ये दोनों चीज एक दूसरे की विपरीत है बचो तो इन चीजों को ध्यान रखना है इसको हम दी मॉर्गन के नियम कहते हैं क् तो क्या है इसका मतलब बच्चो धान से समझेंगे हम बिल्कुल बहुत ही जरूरी चीज है आपके लिए दो समुच्चे हैं ठीक है उनका सम्मिलन का पूरक दो समुच्चे के सम्मिलन का पूरक निकालेंगे हम सम्मिलन मतलब क्या होता है बच्चो आपको पता होना चाहिए स इस तरह निकाल सकते हैं, सम्मिलन का पूरक भी निकालना है हमें, तो इसका पूरक हमने निकाल लिया, तो ये किसके बराबर होगा, उनके पूरक समुच्यों का सर्वनिस्ट होता है, मतलब उनके पूरक समुच्य है, A और B के पूरक, ये होगे, अब सर्वनिस्ट क्या होता ह बच्चो जो intersection होता है उसको सार्वनिस्ट बोलेंगे intersection मतलब ऐसे और union मतलब ऐसे वाला जो sign आता है तो ये intersection हो गया मतलब ये दोनों बराबर हैं यही कहते हैं गणित तक गे डीमोर का है अब दूसरा क्या बोला गया है और के बाद statement पढ़ ये तथा ये तो यहां तक आ गया इसके बाद देखिए दोनों समुच्चों के सार्वनिस्ट का पूरक मतलब ऐ intersection बी और इसका पूरक किसके बराबर होगा बच्चो ये होगा A intersection A complement और B complement इनका union होगा बच्चो बोला गया है ना इनका सम्मिलन होता है उनके पूरक का सम्मिलन होता है तो ये जो दो चीज यहां पर बताई गई हैं बराबर हैं तो ये D Morgan के नियम में आती हैं ये चीज आपको पता होनी चाहिए ये आपका कुछ जगह इस्तेमाल भी होगा इसके बेस पर क्वेशन भी आएंगे इसलिए इसको आप धान से समझें और अगर कोई डाउट लगे आपको तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं कमेंट करके आप अपना डाउट भी रख सकते हैं उसको क्लियर किया जा सके तो यहां तक हमें डी मॉर्गन के नियम तक कोई भी शंका संदे नहीं होना चाहिए सब एक्तम क्रिस्टल क्लियर है आपके सामने अब बचो कुछ हम गुण धर्म करेंगे पूरकों के कुछ गुण धर्म करेंगे ठीका बच्चो तो चलिए जो गुण धर्म हम कर सकते हैं तो पूरकों के गुण धर्म तो सबसे पहला जो नियम आता है रूल आता है वो यह आता है बचो कि अगर मैं बोलूँ ए और इसका यूनियन करना है ए इंटरसेक्शन के साथ ठीक है मतलब ए कॉम्प्लिमेंट के साथ ए के पूरक के साथ अगर कोई सेट है उसका हम यूनियन कर दें उसके कॉम्प्लिमेंट के साथ तो हम क्या करते हैं दोनों एक दूसरे के अलावा होते हैं मतलब जो A में होगा वो A- में नहीं होगा तो अगर दोनों को हम मिला के लिखें तो हमें क्या प्राप्त होगा कुछ-कुछ आपको भी समझ में आ रहा होगा कि क्या मिल सकता है हमें हमी universal set मिलेगा बच्चो क्या मिलेगा universal set मिलेगा जिसको हम U से represent करते हैं, ये U है बचो, universal set हमें प्राप्त होगा, अब देखिए दूसरा, अगर मैं बात करूँ दूसरे नियम की, तो यहाँ पर बोला गया है कि अगर हम इन दोनों का A का और A' का intersection निकाले, तो देखिए, दोनों में कोई भी चीज common नहीं आएगी, intersection का मतलब तो भी होता है ना, कि दोनों में कोई चीज common हो तो वो लिख देंगे, अब दो set है, उनमें कोई चीज common नहीं है, तो हम क्या लिखते हैं, ये चीज भी हम कई बार कर चुके हैं, ये empty set हो जाएगा, fire हो जाएगा, इसको fire से represent हम करेंगे, अब जो third है, वो कहता है कि अगर A क compliment है और इसका भी हमने compliment कर दिया, मतलब A के पूरक का भी पूरक कर दिया, तो क्या आजाएगा, फ़ी गुमा फिर आके फिर A ही आएगा हमारे पास, ठीक है, क्या आजाएगा, A के पूरक का भी पूरक है, मतलब हमें A set ही प्राप्त होगा, अब अगर मैं बोलू, एक नियम मोरा जाता है, अगर फाई है और इसका पूरक हमें करना है, तो फाई का पूरक क्या होगा, बच्चों, फाई मतलब empty set होता है, और universal मतलब जिसमें सब कुछ हो, तो इसका पूरक क्या आजाएगा, फाई का पूरक आजाएगा, अब फिर्स देखिए, अगर मैं बोलू, ठी तो यॉनिवर्सल रसेक का QMR s सिंपल है यहीं से पता लग जाता है कि और सिंपल है तो यह कुछ गुंद्हर्म है जो आपको ध्धान रखने हैं और जिनको आप आप इस्तेमाल भी करेंगे time to time जब इनको use करने का समय आएगा अब बचो किस्जन करते हैं हम देखते हैं आप कितने question यहाँ पर attempt कर पाते हैं exercise आपकी start हो जाती है यहाँ पर 5.1 और देखिए पहला question आपके सामने है मान लीजिए कि U दिया हुआ है आपको यह universal set A, B और C तीन समुच्चा आपको दिये हैं तीन set आपको दिये हैं और इनकी मदद से आपको यह parts solve करने हैं बिल्कुल वैसा ही है जैसे हमने example किया था उधरन किया था उसी तरह से इसको हम करेंगे तो देखते हैं कितने बच्चे solve कर पाते हैं इनको आप solve करो और अपने answer आप comments में बताओ ताकि हम साथ-साथ इसको solve कर सकें और देख सके verify कर सके कि कितना आपने सही किया है तो इसको चलिए solve की किजिए हैं अब जो answer बताएंगे बचकों कैसे बताएंगे वो ऐसे लिखेंगे पहला है जैसे पार्ट वन का answer है तो अब पहले का Part 1 लिखेंगे और फिर आप अपना आंसर देंगे फिर पार्ट तू का अंसर पार्ट थ्री ऐसे करके जितने भी आप पार्ट करते हैं सब के आप आंसर लिखिए तो पटापट इसको solve कीजिए आप इतना टाइम काफी है कितने-कितने पार्ट कोई आपके solve उमीद है कि पहले तीन से चार पार्ट आप में solve अभी तक कर दिये होंगे तो तब तक आप बाकी पार्ट solve कीजिए हम यहाँ पर start करते हैं first part से solve करना तो देखिए पहला यहाँ पर बोला गया है A का compliment हमें बताना है A का compliment हम कैसे लिख सकते हैं A में से अगर हम set U में से A को minus करने तो A का compliment आजाएगा तो universal set में से जो A के element से वो हटा देते हैं क्या बच गया एक हटाना है हमें 2 हटाना 3 और 4 यह चीज हटानी है 1 2 3 4 तो क्या बच जाएगा यह बच जाएगा पांच 6 7 8 और 9 यह चीज़े हाँ पर बच जाएगे यह अभी अभ बच जाएगे elements बच जाएगे तो यह A कॉम्प्लिमेंट हो जाएगा अब हमें B कॉम्प्लिमेंट करना है तो वही चीज़ करेंगे लेकिन इस बारी universal set में से B वाले कॉम्प्लिमेंट हम हटा देंगे तो क्या बच जाएगा अगर हम 2 4 6 8 हटाते हैं तो 1 3 5 7 और 9 यह अभी अब बच जाएगे तो यह B कॉम्प्लिमेंट में आ जाएगे फिर उसके बाद थर्ड वाला पार्ट देखिए अगर बोला जाए यह सेकेंड था यहां पे हम तीसरा भाग करेंगे इसका A union C करना है हमें पहले A union C और इसका कॉम्प्लिमेंट निकालना है हमें तो सबसे पहले हम A union C निकाल लेंगे, उसके बाद ही तो compliment निकाल लेंगे, तो A union C क्या होगा, जो A और C के elements हैं, अभी हम उनको मिला के लिख देंगे, A में है 1, 2, 3, 4, और C में है 3, 4, 5, 6, तो 3, 4 तो repeat हो रहा है, उसको छोड़ देंगे हम, लिख देंगे 5 और 6, बिल्कुल इस तरह इसको कर देंगे, fourth देखिए, पहले इसका बचो, अब intersection भी तो निकालना है हमें, तो A union C का intersection हम कैसे निकाल देंगे, universal set में से A union C को minus कर देंगे, क्या जाएगा, ये हटा देंगे, हमें 1, 2, 3, 4, 5, 6, universal set में से हटा के लिख देंगे, क्या बच गया, 7, 8, 9 बच गय ये 7, 8, 9, ये आपका answer हो जाएगा, अब अगले पार्ट पे move करते हैं, fourth पार्ट है, A union B का intersection, अभी हमने A union C का intersection किया बच्चो, उसी तरह A union B का intersection आप कर सकते हैं, ये तो खुद आप कर सकते हैं, बिल्कुल सेम है, यहाँ पे C है, तो यहाँ पे B आ गया, question तो सेम ही है intersection निकाल के और फिर इसका अपने compliment करना है, हो जाएगा, अब fifth वाला देखिए, fifth party यहाँ पे करते हैं, तो A compliment का compliment, अब देखिए, क्या यहाँ पे जो हमने अभी नियम पड़े थे, वो इस्तेमाल हुआ या नहीं हुआ, हुआ इस्तेमाल, तो क्या बोलते हैं हम, अगर A के compliment का compliment हो, तो उसको A ही बोलते हैं, set A आजाएगा, और वो क्या है, वो तो हमें पता है, यहाँ पे दिया हुआ है, तो सीधा वही लिख देंगे हम, देखिए, चीजें आपको सारी दी है, question में ही दी गई है, बस आपको पता होना चीए, कि कहां पे क्या लिखना है, तो अगर आपको नियम मालूम है, तब ही तो आप यह चीज कर पाएंगे, बहुत ही आसान questions है बचो, थोड़ा सापको ध्यान दखने की जर्वत है चीजों को, अब B-C का compliment हमें करना है, तो पहले B-C यहाँ पे कर देंगे, उम्मीद है छाटा question भी आप लोगों ने कर लिया हो मतलब अगर B में से C माइनस कर देंगे, तो क्या बच जाएगा, हम B के elements, उन elements को हटा देंगे, उन अवयबों को हटा देंगे, जो C में है, तो कौन से कौन से है, 4 और 6 यहाँ पे C में है, मतलब 2 और 8 लिख सकते हैं, 2 और 8, अब बच्चो इसका अगर आपको compliment लिखना हो, B माइनस C का compliment पूरक करना हो, तो आप क्या करेंगे, इसका पूरक करेंगे, यूनिवर्सल सेट में से इन दो अवयबों को आप हठा देंगे, माइनस कर देंगे, क्या बच जाएगा, 1, 3, 4, 5, 6, 7, और 9, यहाँ पे आपका solve होता है, तो इस तरह से करेंगे बच्चो, अगला question पे चलते हैं, next question है आपका, कि यूनिवर्सल सेट दिया है, तो इनके सब के पूरक आपको बताने हैं, क्या बताने हैं, A का पूरक, B का पूरक, C का पूरक और D का पूरक, बस यही हैं आपके चार parts, easy है, यह तो अब आप दो तिन कर चुके हैं, तो करिए, comments में answer बताईए, क्या क्या आएंगे, A, B और C, D, इन सब के compliment पूरक क्या आएंगे, solve करके, आप chat में answer बताईए, तो यहाँ देखो आप, अगर A compliment हमें निकालना है, A का पूरक निकालना है, तो हम क्या करेंगे, universal set जो है उसमें से A को minus कर देंगे हम, टीक है, लेकिन जो हमारे पास set A है, उसमें A, B, C, तीन alphabet मौझूद हैं, तो इन तीन alphabet को हम वहाँ से हटा देंगे, किस से, universal set से, बाकिये alphabet लिख देंगे, तो A, B, C हटा के क्या बच गया, D, E, F, G, और H, यह हो गया, A का पूरक, A का compliment, A dash, अब इसी तरह हैं, हम B का compliment करेंगे, B का compliment देखिए, D, E, F, G, यह हम इसमें से हटा देंगे, universal set में से, तो क्या बच जाएगा, A आएगा, B आएगा, C आएगा, लेकिन D नहीं आएगा, E नहीं आएगा, F नहीं आएगा, और G नहीं आएगा, लेकिन, and वाला H तो आएगा, तो यह B का compliment हो गया, इसी तरह हैं, C compliment, ठीक है, C compliment क्या है, A, C, यह तो set C दिया है, इसका तो हमें compliment निकालना है, तो universal set में से, इसके अव्यव हटा देंगे हम, A हट जाएगा, B आजाएगा, C हट जाएगा, D आजाएगा, E हट जाएगा, तो F आजाएगा, और G हट जाएगा, H आजाएगा, फिर उसके बाद, D set देखिए, F, G, H, A, यह सब हटाने हैं, तो B, C, D, E, F, G, H, इसमें present हैं, तो बस यहीं तक इसके, हम यह बना सकते हैं, compliments, अब देखिए, कि question number two हमारा complete होता है, अब आपके सामने नया question आता है, देखिए, अगला question देखिए, ध्यान से आप, इसमें क्या बोला गया है, प्राकरत संख्याओं के समुच्य को सार्प्रिक समुच्य मानते हुए, निम लिखित समुच्याओं के पूरक लिखिए, तो बचो आपको पता होना चाहिए, कि universal set यहाँ पर क्या बोल दिया गया है, यह बोल दिया गया है, कि प्राकरत संख्याओं, प्राकरत संख्याओं क आपको जो यहां पर सेट दिये गए हैं, समुच्च दिये गए हैं, आपको 11 समुच्च दिये गए हैं, इनके फूरक आपको निकालने हैं, तो आप जल्दी से इनको सॉल्व करना स्टार्ट कर दीजिए, सॉल्व करके देखिए, बहुत ही आसान लगेंगे आप एक पारी करन को मैं लिए और दिशक्राश करेंगे इनको हम सब अपने आंसर में गए और अपको कितना समझ में कहा करने बात अगर सो क्टे तो हम इनको इस क्वेस्चन को यहां पर ऐक भारी वाएज़ सोल्व जरूर करेंगे बच्चो ठीक है तो बच्चो आज के लिए बस हम इतना ही करेंगे जो भी हमने questions किये concept किये नियम भी हमने किये हैं तो उनको आप दोबारा एक बार revise करेंगे और जो आपको homework मिला है उसको अच्छे से आप करें और फिर आप comments में बताएं कि आपका कितने questions यहां पे हो गए हैं इसी के साथ आज का lecture हम खतम करते हैं thank you and have a nice day